हाई हाई हलो दोस्तों आप सभी को स्वागत करता हूं यह सब्सक्राइब किया नहीं तो करो मैरा दोस्तों सब्सक्राइब करके सब्सक्राइब करो सब्सक्राइब किया हुआ सब्सक्राइब और दोस्तों के लिए तो सब्सक्राइब कर न particular दोस्तों के तो आप करो दोस्तों मेरा तार कुछ काम होगा तो मैं तो इतना कर सकता हूं और अब पढ़ना है तो आप तो प्लेश्ट जाकर पढ़ो दोस्तों कुछ भी पढ़ना है तो प्लेश्ट गया तो तो आपको clearly मैं sectionally divide करके playlist बना कर आपका दिये हुआं दोस्तों आप SPV education world में क्या-क्या मिलते हैं और देखते हैं आपका नया जाब notification आगे तो वह भी मैं explain करता हूं syllabus और preparation strategy सब भी से और courses लेता हूं क्या कि ISI, PSU, PSU, TNPSU कोई भी exam है न उसका syllabus आप टीक से पढ़ लिया तो उस syllabus में क्या-क्या है उसके तरह की टॉपिक्स का आप प्लेइलिस्ट में सर्च किया तो आपको मिल सकता हैं दोस्तों इसलिए वही सही आप SPV education world में पढ़ सकते हैं दोस्तों आम तो 1000 subscribers से ज्यादा हुए तैंक्यू फ्रेंट्स मैं हूँ में SP राजन आपका सभी class में ही ले रहा हूं पीचो में तो तीन बनाकर ज्यादा class ले सकता हूं अब देखते हैं दोस्तों आप आपका नहीं होना है दोस्तों हिंदी classes तो आपको वाइट बैग्राउंड से होता हैं ब्लू इंक से वही कोई तेलिवू पढ़ना है तो रेट कलर बैग्राउंड इंग्लीश ग्रीन कलर बैग्राउंड और ता मिलिसा मैं कलर कोडिंग तरह की आपका classes को डिवाइड करके तंबनेल्स डाल रहा हूं दोस्तों और यह भी सब्सक्राइब क्लाइस फ्री हैं दोस्तों टेक से पलो दोस्तों ओके दोस्तों तैंक यू आज से हम कुछ ना कुछ तो मोटिवेशन कोड से चलता हैं वेल्यू ड़ाजन्त मीन दाट गीम इस ओवर इट मीन्स ट्राइगें तो में आपको ज्यादा परेंसे चलता लुच तो पाली यहां किूंत तोट आपसिशन्त हैं दोसों वहीं आपको failure सिखाते हैं दोसों आप कुछ ना कुछ से समय तो failure face कर रहा है तो कोई डर नहीं दोस्तों आप उससे experience लो और एगीन fight करो और जीत लो दोस्तों अब देखते हैं history of इंडिया हमने पहला क्लास देख लिया history of ancient इंडिया वह क्या देखा हम एक बार देखते हैं फिर उघ्या चया तूबर देखते हैं फिर उसके बाद आपको क्लासिस ले रहा हूं आपके हेल्प करने आपको हेल्प करने के लिए उसका वजीवन कैसा हुआ डिविशन क्या है और सब हम देखनी है फिर प्यलेटिक एज के बारे में हमने पुछा और पड़ा और इस येज देखा और प्यलेटिक एज को तीन तरह डिवैट क्या ओल्ड स्टॉन एज सब हम देख लिया फिर अपर पर वहां से हमने क्या-क्या एविडेंस क्या है, उसका अड़ॉन्समें क्यों है, किस एरिया में वह जीवन कर रहा है, वह सब देख लिया है, फिर पर ऐलीयोलितिक में तो आगे तो कल्चिस होता है, सब्सक्राइब देखते हैं मिसोलितिक एज और नियोलितिक एज अब टाइटल पड़ा है तो आपको पता ही होता है दोस्तों और मिसोलितिक एज किया क्या हैं कैसे पड़ना है एक बार देखते तो मिसोलितिक एज तो एक ट्राइज मतलब पहला तो रही जिख लिया मिसोलितिक को में बीच में हुआ काल ही हमारा मिसोलितिक एज हैं उसका डेवलप्मेंट सभी यहां से ट्रांसेशन होता है ना वो सभी यहां से चेंज होता रहता हैं दोस्तों वही ट्रांसेशन दोन है करते हैं दोस्तों और अब मिसोलितिक और मिडिल स्टोन एज में बेसिक देखते हैं म सिसमा क्या है मिदलिट inventory एज मिदल स्टों एज मिदल स्टोंые च वे हैं हैं दूसरा नमदी रख से दोस्तों लीट स्टोंेज का सकते हैं पिर नहों है तो इसको तो मीष ओलिटिक और माइक्र enforce क्यों बोला हो बोला है क्योंकि माइक्र बनेग मतलब चोटा-चोटा में में माइक्रोव में स बहुत चोटा हैं इसलिए माइक्रॉलिटिक पिरिएड मीन्स आपका तो चोटा सा स्टोन्स यूज़ किया है पहला तो पहले में करते हैं और आप हम देखते हैं माईक्रोलितिक एच तो इंडिया में तो yukh में तो बढने लगा वाम होने लगा हमने पहला देखा ना पहला तो तो ख्लाइमेट तो आईसेज रहा इसलिए खूल और आइस कवर हुआ है इर्थ को सबी प्लेसेस में और अब तो वाम होने लगा वाम हुआ तो अब प्लाइंड्स और आनिमल्स वह सभी ग्रो ज्यादा होने लगा ज्यादा हो गया तो को हुँमन का इक्जेस्टेंस भी ज्यादा होता रहता हैं दोस्वाई हमने एक बार देख लिया फिर और जागरिफिकल डिस्कीमेशन के बारे में हमने देखा है तो मिस्वलेटिक में सोनेचछ कहां कहां एविडेंस से हमें मिला है एक बार देख लगा कभी में सीख सकते हैं धाल रहा हो तो तोड़ा लेट होगा फिर भी मैं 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 लगनाच गुजरात मतलब वो तो कहां है यह तो गुजरात के पास में माध्य बिम्बित का मतलब सेंट्र ओफ इंडिया मध्य प्रदेश में हैं चंपानी मंदो तो उत्तर प्रदेश में इस्ट एंड है यह तो इंडर्स वैली सिविलिजेशन पढ़ने के समय भी मंदो आएगा फिर बिर्बानपूर तो बु तो हमें मिला है और सेट्लमेंट्स पीपल का लाइफ सेल देखा है तो यह तो हट्स में रहते हैं और हम वह भी अच्छा से बिल्ट हुआ हट्स उनने तयार करने लगा और इसमें जीवन शुरू करने लगा है और और हट्स भी सरक्लर फिर ना तो वाल शेप में तरहां तो एक शेप होता है नमें वहीं वावल शेप होता है दोस्वाँ और वहां-डू शेप होता हैं और विंबयत लाइश काल में मीन अनधे cm एक बार इमेज को पूरा से दिख से देख लो उस एमेज से ही आपको ज्यादा सीख सकते हैं दूस्टों यह इमेज देखके तो एक कव का सिंबल है यहां तो यहां देखा तो दूष इसके पासहें दोश्ट्रों ईमेज को गड़ने करने लगया के लस्ट अब सब्सक्राम कंई वह से आनिमेज को डेख करने होें थे लिए। तो उसे हम ज्यादा सीख सकते हैं दोस्तों और देखते हैं यहां तो रिवर हैं रिवर के पास तो यह चोटी वाली फिशिंग कर रहा है और यह लोग हंटिंग करने के लिए जा रहा है यहां लोग तो कुछ ना कुछ तो ग्यादर करके फ्रूट और ग्रांट आबड़ेंटर वेजिटेबर सोव को लेकर यहां एकटा करके जीवन कर रहा हैं दोस्ते हां तो हट हैं यहां तो फारस्ट हैं यहां तो कुछ ना-कुछ तो अग्री कल्चर आइक्टिबिस करने लगा है यहां देखो दोस्तों यही उसका लाइफस्टेल है इमेज से ही पढ़ो दोस्तों इसलिए आपको ज्यादा याद रखते हैं और अब देखते हैं उसका स्वसेटी कैसे हैं पहला वाला तो पैलियोलितिक उसी एज में तो कोई कोई लोग सेटल नहीं हुआ हैं यहां से लोग तो सेटल करके फिक्सट सेटलमेंट में जीवन शुरू करना लगा हैं दोस्तों देखो कहां से ग्यादरर्स और हंटर्स और नॉमेडिक लाइफ से इन लोगों तो स्लोली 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 तो फिक्सट कल्चर में आ गया ओर एक पीपल ज्यदा ज्यादा सी ज़्य ज्यदा हंटर फुट्ट गेंद्र्श फिषर्मिंट मचली पकड़ने वाले भी हो गया दोस्तों और तो मैंने चाहना उससे तरह इतने तो डोमस्टिक करने लगा हैं दोस्तों समाल अनिमल्स को हंट करने के लिए तो बाउ अन एरो और पीयस को यूज करने लगा हैं राम के पास होते हैं ना बाउ अन एरो उसको हिंदी में क्या गता हैं मेरे को आये नहीं पिर भी आपको पता ही होता है नोसे एक बार सोच लो फिर वह तो ज्यादा पहला तो अनिमल मीट और से नान वेजी काने लगा हैं दोस्तों अब तो अग्रिकल्चर शूरू कर दिया चोटा सा वेजटीपेल्स ग्यादर करने लगा प्लांट फूट्स काने लगा इसलिए तो दीरे-दीरे से इन लोगों तो वेजटेरियन बनने कि लोग तो इसलिए आप उन लोग के बारे में हम तो लिंक करके पढ़ना है वूस में लोग को बारे में हापने देखा है तो वह लोग पहला तो बहुत बिजी लगते हैं अब तो टाइम मिला है टाइम मिला तो उसने तो विम्बेत का के मैं तो पेंटिक लागा नहीं लगा उसका कला पोशक को आर्ट और और किटेक्चर को दिखाने लगा है हैं दोसों और रिच्वल डैंसे और डैंसे मतलब बीच में तो आग इंस्ट्रुमेंट उसको लेकर गाने गाकर म्यूजिक लगाकर उन्हें नाचने लगा हैं दोसों इसा जीवन वही रिक्रियेशनल अक्टिविटेस हैं दोसों अब हम देखते हैं बरियल्स बरियल्स मतलब आप मर गया तो उसको सामाधी कैसा बनेगा वो को उसको भी डिफरे पर आपको याद रखना है दोसों फिर देखते हैं लंग अंज में तो हिमन स्केलटेंस मिला है उसके पास सब्सक्राइब बेवल्स वह सभी तो ऑर्नेमेंटल मेटिरियल से हैं दोसों वह वह बन्दा मर गये ना उसके पास ही मिला इसके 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 हम रखाकर समाधी बनाते हैं दोस्तों और आप देखते हैं बारील के रखेसा पर समाधी किया एक बार देखो दोसों इसको तो कि आयसा आधी किया एक बार देखो वह तो समादि को we are अब्पारी समय के खोले करें अभरी को बैंश घ्र्णील और और सेकेंडरी वरेर सो कहते ह intéeg करते हैं उसको कहते हैं टृब बैल द हमें मिला है अनिहार श्रक राइब यह सि辜़ Lewis प्लेसस में तो हमें multiple burials का evidences मिला रहे हैं दोस्तों और इस पीपल का objects क्या होता है ती वो तो microlytics, animal bones, beads और सभी उसका objects होता है दोस्तों और यह ही है हमें हम देखते हैं micro misolithic age का tools, pottery, arts कैसा होता है हैं क्या-क्या टूल्स और पॉट्री यूस किया है माइक्रोलिटिक मतलब उसका एज का स्टून्स तो चोटी हो गया और शार्प हो गया वह तो चिप से बना हुआ हैं दोस्तों इसका लेंद्ध बीद्धों के दोस्तों एक से 8 सिंटीमेटर की हैं मतलब बहुत चोटी सी स्टून्स उससे ओं रहां गैधरिंग सब करने लगा हैं दोस्तों तूल्स भी ब्लेट पॉइंट्स लूनेट्स ट्रपेज स्कूराप एड़ोहेट्स जोमेट्री और नांग्यूमेट्री इस तरह की टूल्स उन्हें यूस्ट करने लहा है इसका हिंदी का प्रांशलेशन कर नहीं सकता है वो सब इक है कि हमने देखा वेतना एरो का शार्प एजजेस स्टुण्स और शार्प होता है न वह सभी वैरीटी से थे सो ओके दूसर अब देखते हैं उसका और चलने शुरू कर दिया अब हम देखते हैं पॉर्टरी का एविडेंस हमें कहां-कहां मिला है, यह तो लंग अंच और Bagger, Bagger तोल मिसोलितिक साइट का बढ़िया साइट है, शबसे बढ़ा साइट है, यह तो राजससान के पास लेखे हैं, और नागरजन, कुणडा, और फे तो पटर मिला है, पटर तो मिटी से बना हुआ, बिंदी करते हैं, दोसों, और बेंदी और पॉर्ट्री देखो यहां इमेजस देखो देखो यहां इमेजस देखो बड़िया साफ नहीं झृgraphy की इस ब Sweet धौर विल इंवेंशन हुआ ही झसाल और पट्री सभी हैं मिसलितिक विज्टक सब पट्री काई कैसा है सब तो हैंड मेट पॉटरी यह तो याद रखना है दोसों पेंटेड रॉक शेटर्स कहा कहा मिला है हमको मिर्जापूर विंबेत का होसन गड़ा अदमगर लकनाहर जुवार एममाति प्रिदीश मोरुवान पाहरिन उत्रप्रदेश में अता कोपागलू करनाटका में और सबी प्लेजस में तो हमारा पेंटेड रॉक शेल्टर का एविडेंस मिला है वो पेंटेंटिंग सो किसको दिखाते हैं कैसा है उसका इंडिकेशन क्या है वो देखते हैं ती यह तो आनिमल्स स्टांडिंग और मूविंग बागने लगे अनिमल्स ग्रेजिंग काने ले हुमन डेटिंग टुटिंग करने का और गेम्स प्लेए करने का उस सभी का उन्हें पेंटेंटेड रॉक शेल्टर से दाला हुए हैं दूस्तों और सभी यह हमने पेंटेट रॉक शल्टर सब्सकों को देखा है हैं अब हम दिखते हैं नियो लिटिक एज मतलब यहां सो नियू स्टोन एज New months और्स बैरी चले नियुञतिक में इसलिए तो यह犯ु लीयु वहतं है लोग पहले से जाधा सेटली हो फार्म होगया वह मत बनारा हैं यह जदे कर आउंगे कर रहा है यह तो भी शेम पकड़ा के रखा हुआ है है यहां देखो दोस्तों फोटी सी डाल है उससे गेम केल सकते हैं और वह अच्छा से बना हुआ हुआ है दोस्तों ऐसा ही इंप्रूमेंट्स नियॉलिटिक एज में हो विया और यहां देखो दोस्तों इस इमेज को देखा है तो वह सभी तो विलेज तरह एक कटा करके सेटल इस नाम दिया हैं दोस्टों और आब हम देखते हैं नियोलेतिक स्टोन एज गर चन्ण मतलब अब हमदेखते हैं सोशेटी कैसा होते हैं तो हमने अग ईंप्लाइब कर्मान करते हैं यह तो प्लांड करते हैं दुस्तों और और अब ज्यादा से ज्यादा डमस्टिकेशन कर रहा है है और सीट्रिल्ट लाइफ शुरु वह और विलेज तरह सेटल्मेंट प्रारम हुआ हैं तो अपको द्यान से मिल सकते हैं इस image से ये तो विलेज के तरह settlement हुआ है और crops cultivation क्या क्या crops इन्हे तो दान्यों crops cultivate किया एक और देखा है तो वो तो crops wheat barley rice or lettuce इन सभी का crops उन्हें क्ल्ट मीट करने लगा है और आप देखते हैं hunting animals इन्हें तो बोर नील गाई vessels को hunting करने लगा और कर ships को हंटिंग करते हैं प्लेस हो क्लों से बना हुआ होते हैं दोस्तों हो भी डान ऊज़से बना हुआ घर दोस्तों और अब हम देखते हैं हाउसस तो सबडिवइडड होते हैं और एक ही गर को हम देखते हैंना किचेन हाल गर बेड्रूम ओइसा हम अब दिवाइड कर रहा हैं वह तो उसी काल में नियोलितिक एज में ही उन्हें तो इस गर को सेक्षनल डिविशंस प्लान के करके डि देखते हैं इसका तो इंटर्नल कंपार्टमेंट्स होते हैं दोस्तों काश्मीर वैली से हमें तो नियोलितिक एज का ज्यादा एविडेंस सब्सब्स तो सर्कलर वेल्ट्र और स्पार पिट्स गर्प इसा बना हुआ गर्स हमका गर्स हमें मिला हैं उसका वाल भी उन्हें तो तो बैम्बू से बना होए दोस्तों हो और कार na और जुक्स-पैक्ट्स इस टॉन से ही बना है भी हमें तो साफ मतलब टो चोटा सा पिट बना कर उसमें जाकर जीवन करते हैं दोस्तों जीवन यह तो नियू लिसन में और अब हम देखते हैं लोग दो कर लिए चुट कर ले यहां कि और लोग तो दो क्रैप्ति मृत्र करने हैं तो चोटा से पिट पना के उसमें ओ तो उस दानियों को और हैं प्रोप्स को सेव करने लगा हैं future music के लिए और यहां चोटी लोग यहां तो अनिमल्स हैं किया हुआ अनिमल्स हैं यहां तो चोटे लड़के लड़के सब केल रहा हैं इसका life दो एक ग्राम का जाईसे एक विलेज का जाईसे उसका होते हैं और ने जार ग्रेंब को भी इस हुआ फ्यूचर यूज फिचो के लिए वह तो स्टोर कर रहा है यह अग्रेंग के बहुत हो वह तो ग्राउंडर पालिश हो हैं दो स्मूथा अंड सब्फेस तूमेटरिक शेप्स टूल से हैं तो टूल्स क्या-क्या देखें तो आक्स अजेस्ट फू लोस्ट केल्स लांग विल्डिंग रूस पिक अन पिक्स वित सिंगल और डबल वरकिंग एंड्स लोसों चिसल्स एक्स कम हमर सोते हैं दोसों मेड़ दियुटरेट्स बसाल्ट स्ले ओस्पाAL था हम नहीं सकता है उसलिए में तो इतो हिंगली से दिया है दोस्टेर अब देखते हैं नियो लितिक स्वर्ण सिटों एज का अगरिकल्चर कैसा कैसा है हम नहीं कुंत बड़ zou बना के इससे आप देखते हैं इंडिया में कराभ है सब्सक्राइब करने लगा और उसका पाटरी भी ज्यादा इंक्रीस हो गया मतलब मिसोलितिक में शुरू हुआ अब नियोलिटिक ऋएज में तो पाटरी फो इंक्रीस हो गया ज्यादा होने लगए और पाटरी टेंख थो पहले स्हाली में अब तो आब आश्मिर का प्लेस में तो हमें हैं स्टोन्स lab मिला है फ्हला तो पैंटिंगं चरते ही रहते हैं रखेया और सbyooh इंग्रेध करने लगा थे m पैंटिंग करने लगा है कंपने लगा है फ सेहिन एक स्टोन्स lab मेंhta मिला है तो व कि Ya शेल्स स्टियटाइट स्टेरा कोटा सिलिकोन स्टोन चॉपर औंगोल्ड ऐसा बना हुआ मेटिरियलस से आर्नमेंट्स यूज़ करने लगा कॉपर बैंगल्स भी हमने ब्रह्मागिरी से एविडेंस मिला है दोस्तों और परियल्स के बारे में हमने देखा तो नियोलितिक एज ने कुछ नो कुछ तो मर गया तो उसका सेटल्मेंट्स होते ना इसके पास में ही उस तो बरी करने लगया है समाधी बना के करने लगा है दोस्तों हो और इसका डेट को बर्री करने के समय भी इसको तो पाट उसकी या पाट्री को नहीं रोड़ेकर तो से ले करे कर इस और फिर इसका हुई मन बॉन्स से साथ हमें तो डॉक का बॉन्स मिला हैं और गोट का भी बॉंस भी रहा है इससे हमें पता होता है क्या ही कि उसने तो कुछ न कुछ तो यूमन मर गए तो इसके साहत उसने प्यार से गोगरा है ना प्यार से डॉमेस्टिकिट किया हुआ डॉक्स, गोट्स उन सबी को بھی उसके साथ में अने बरे करने लगा हैं दोस्तों और यही आणिमल बरीयल्स निकाश्मीर में मिला हैं और सबी हमने देख लिया हैं दोस्तों अब देखते हैं कहा कहा से किस-किस का प्लेस में तो हमा इविडेंस मिला उस प्लेस से च्ञाइब कह देखता है दूसे पहला तो यह मैप देखे लो दुसे मतब यहां गरेथे साइड 6 साइट को होता हैं दौस्तूम अब देखते हैं मेहरगा मतलब यहां तो यह आज मिला में उन्हों होते हैं सभी चाहते हैं के नेट अनिया हैं से प्रिक्स सेरे पेडा लगा में जल डिय। लगा उसके तो में जलना चाहते हैं इसलिए लेट गौका्ट आइसा departments में। में तो वीड बार्ले काटनों सब एक को कल्टिवेट करने लगा इसका एविडेंस भी हमें मिला है दूस्तों काश्मीर वैली का एक सल है दूस्तों और अब देखते हैं विहार में तो चीरंद प्लेस हैं यहां से हमें तो बोन इविडेंस करनाटका में नियृखलिटिक सेच क्या QUESTION होते हैं वह संगनकल भ्रह्मगीरी मसकी पिकलि हल हलुर और ये सब कुंदा इस सभी प्लेसस हैं कहां से हमें तो नियोलितिक एज का एविडेंस वही मिला हैं दोस्तों फिर देखते हैं तमिल नाडू में तो पैयम पली कावेरी प्लेस बैलन वैली तो कॉल्डी हुआ महागारा यह तो मझे प्रदेश के पास ही हैं दोस्तों यहां तो पहला डमस्टिकेशन आफ राइस तो कहां हुआ है यह तो कॉल्डी हुआ यह प्लेस से आप तो जरीरी याद करना हैं दोस्तों यह तो एक्जाम में पूछा हुआ हैं फिर भी पूछ लेते हैं इसलिए तो आद करना है दोस्तों और सैज्जीं यौ्सी के नियोलिथ प्लेस के वेला हैं दोसुं गारग राइस में लिकेश के अविदेनला還 दोसों यह हमें नियूलिक के उसका सभी अभ्जेक्स टॉपिक्स हमने ठीक लिए पढ़ लिया सnost अंतांबू अख्ण थी요 त्यखि esplanal ऐ सब्स्राइबर्स और विवर से दोस्टों थैंक यू फार सबस्राइबिंग लिया इसके रही हो सब सबका सपॉट के लिए मैं तैंक्स कर रहा हूं आपका सपोर्ट से ही आपने कोई करना है तो मैं ज्यादा वीडियोस ज्यादा क्लाइस सभी सब्सक्राइब को लेने के लिए तयार हूं क्योंकि मैं ही एक बना हूं लेता हूं क्लाइस सभी इसलिए तो कुछ लेट होता रहाता है सब्सक्राइब भी आपका सपोर्ट से हम तो कुछ ना कुछ तो आशी कर सकते हैं दो सो थैंक यू थैंक्स वर्चिंग से एडिकेशन वर्ड तोगेदर वी क्रेट एबेटर वर्ल साइनिंग आप एस पी राजन बाई टेकर